प्रेस्टे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद नेवर मिस अनादर अपडेट इसकार निशा बुटी चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको अंब्रेला कट प्राग बताएंगे कपड़ा हमने फोल्ड कर लिया है हम इस तरह फोल्ड करेंगे कपड़े को 10-11 साल के लड़की लिए हम बना रहे है कपड़ा हमने फोल्ड कर लिया है हम इस तरह निशान लगाएंगे यहाँ से 11 इंच पर ऐसे बुलाई करेंगे कमर हमारी 12 इंच यह साड़े छैपिम कटाई करेंगे इस ग्यारा साल रड़की के हम बना रहे हैं बना र्ड़की आपर बना रहे हैं करेंगे जोड लगाएंगे जोड के लिए हम इस तरह करेंगे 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 अब यहां से हमें इसको ऐसे कटिंग कर देंगे जोड लगाएंगे नीचे हमारा नीचे कट गया है यह हमने नीचे खिस्सा काट लिया है अब उपर बोडी काटेंगे बोड़ी बनाने के लिए हमने एक अपड़ा लिया है फोल्ड है नंबाई त्यरा इंच त्यार है एक इंच इस्ट्रा लेंगे जोड़ाई बारा इंच इंच दो इंच इस्ट्रा करेंगे काट लिया है वैसे फोल्ड करेंगे है अगले काट दो इंच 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 इंचे इस्ट्रा इनच इंच ओ जोड़ाई जोगर इस्ट्रा इस पांच इंच इंच साड़े पांच यहां से यहां से है से दे देंगे गुलाई की यह हो भी हमारी कटिंग बॉड़ी की हम गला कटिंग कर लेते है बॉड़ी की कटिंग यहां से हम धाई इंच का निसान लेंगे यहां से तीन इंच पिछे हम जिप लगाएंगे जिप लगाने के दें हम काट रहे हैं आगे गले कटिंग हम नहीं करेंगे इसमें बक्रम लगाके डालेंगे गले में अब लंबा यह कटिंग है ऐसे हम निसान लगाते जाएंगे कटिंग यहां से यहां से सिधा पकड़के यहां किसान हमने पहले से लगा लिया है अब अब आइसे करके कत्यिसे इंच पे निसान तो जो आ रहां है अब अधर से भी कट्थिस यहां से भी कट्थिस निसान हमारा लग गया अब गुलाई से में कटाई कर लेंगे यह हो गए हमारी कटिंग हमने कर ली थी अब हम साथ नीचे जोड लगाएंगे जोड हम इस तरह रखते लगाएंगे जोड हमने लगा लिया है दोनों तरफ है अब अब आगे का गला हम बनाएंगे साड़े चार इंच हम गला लेंगे गला हमारा चाउड़ा है थोड़ा सा मैं ऐसे करेंगे ऐसे करके सिलाई लगाएंगे छोटा बन जाएगा गलिफ हमने सिलाई लगा लिए अब इस तरह फोल्ड करेंगे कट भी लगा लिया है ऐसे करके अब जिलाई हमने लगा ली है ऐसे फोल्ड करके बीच में हम निसान लगाएंगे अब बीच में निसान लगा लिया हमने अब इस तरह रखके हम गलिफ सिलाई करेंगे कट हमने लगा लिया है गलिफ हमने कच्छी सिलाई लगा लिए है अब हम पीछे वाले गले जिप लगा के बताते हैं अब कर देड़ इंच हमने कपड़ा ले लिया है पठी लगाने को हमने जोड़ ली है इसे भी कच्छी सिलाई लगाई है अब इस तरह करके हम सिलाई लगाएंगे इसी तरह यह भी है अब इसको अंदर पॉल्ड कर देंगे जिप ऐसे रखकें हमने एक तरफ सिलाई इस तरह लगा दी है कि दूसरी हम तरफ हम इस तरह बीच में रखके लगाएंगे सिलाई दोनों तरफ हमने लगा ले एक तरफ हमने जमय किनारे लगाई है एक तरफ हमने बीच में लगाई है अब ऐसे बंद करके हम देखते हैं कि हमारी लग गई वे बीच में जोड़ डाले थे सिलाई इसको ऐसे उपर रखके कि यहां हम बंद करेंगे इस तरह लगा के हम ऐसे सिद्धी सिलाई एक लगाएंगे कि इसलाई हमने लगा लिए जो हमारी इस्ट्रा है जिफ हम इसको काड़ देंगे कि ऊपर से भी कि ऐसे पूल के हम करेंगे अब यहां से हमें पाइपनी लगाएंगे अब यहां एक हुक लगा लेंगे हम तीरेख सिलाई कर लेते हैं तीरेख हमने सिलाई लगा दी है अब यहां से हम थोड़े से आधी आधी से कम कटिंग करेंगे हम पुठा करके ऐसे रखके लगाएंगे अब यहां सिलाई हमने लगा लिए है अब इसको उपर से ऐसे रखके शिलाई हम लगाएंगे पाइपिन हमने लगा लिए दोनों तरफ अब साइड के सिलाई लगाएंगे अधी आधी इंची छोड़के हमने दोनों तरफ सिलाई लगा लिए हैं अब त्यार करेंगे अब सिलाई लगा दी है जोड़ें इसको अब हम इसको जोड़ते हैं अधर हम कटना लगाएंगे इधर तमारे साई हाई है इसे करके अधा कि आधे लुद्याइए बाके इसे लाएंगे अध्याउटेर्ण कि इसे लिए हिंच गेंदेरे पट्टी काथ लिए है जोडल भी लगा लिया है अब इस तरह रखके हम सिलाई करेंगे हमने सिलाई लगा दी एक इस तरह आई है अब ऐसे फोल्ड करके ऐसे उपर से लगाएंगे पट्टी लग के तयार हो गई है अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सस्क्राइब जरूर करना